क्या कोई भी ऐसी व्यवस्था न्याय संगत मानी जा सकती है जहां सबके पास अवसर की समानता ना हो, या अवसर की समानता मॉडर्न पॉलिटिकल लाइफ में इतना सेंटर पर क्यों है? अगर ये सारी बातें आपको जाननी है तो दोस्तों मैं हूं Sandeep Singh और आज हम बात करने वाले हैं equality of opportunity के बारे में, अवसर की समानता के बारे में। जानने की कोशिश करते हैं कि अवसर की समानता क्या होती है। सबसे पहले आपको जाना पड़ेगा उस दौर में जब मॉडर्न जो यूरोप था वो बनने की कोशिश हो रहा था। उसके पहले एक सिस्टम था जिसे हम फ्यूडल या सामंतवादी सिस्टम बोलते हैं, जहां सबके पास अवसर की समानता नहीं थी। कुछ लोगों के पास ज्यादा मौके थे, कुछ लोग के पास प्रिविलेजेस थे, कुछ लोग के पास नहीं थे। जब भी हम उदारवाद की बात करेंगे, अवसर की समानता केंद्र में होता है, क्योंकि फैक्ट्री बन रही थी, सबके पास बराबर मौकों की जरूरत होती है और कोई भी न्याय संगत व्यवस्था अवसर की समानता की बात करती है। तो अवसर की समानता का मतलब सभी लोगों के पास बराबर मौके हों किसी काम को करने के लिए और ना करने के लिए भी। इसको अलग-अलग पर्सपेक्टिव से देखने की कोशिश करेंगे। Liberal Perspective क्या है, Marxist Perspective क्या है, तब हम इस चीज को बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। जैसे हम अवसर की समानता या equality of opportunity होती है, वैसे ही लिबरल कॉन्सेप्ट है equality of welfare, equality of resources, equality of capabilities, जो आगे वीडियोस में हम देखने वाले हैं। तो अवसर की समानता पहली स्टेज है जो equality को Formal Equality के तौर पे साबित करती है। Formal Equality मतलब कि सभी लोग बराबर हैं, इस चीज को साबित करने के लिए अवसर की समानता एक बेसिक राइट के तौर पे माना जाता है। अब हम Liberal Perspective में देखेंगे कि Liberal Perspective जो है equality का, वो कहता है equality अंडर लॉ और formal rights के बारे में। उसका मतलब है कि कानून की नज़र में सभी बराबर हैं और सभी लोगों पर कानून बराबर तौर पे साम-, मतलब लागू होगा। हालांकि ये चीज़ क्रिटिसाइज की जाती है कि ये जो स्ट्रक्चरल बैरियर हैं उस चीज़ को हैंडल नहीं करता है। जब भी हम अवसर की समानता की बात करते हैं, जैसे हर इंसान को आपने कह दिया कि आपके पास एक, आ, ये अवसर है कि आप गाड़ी चला सकते हैं, लेकिन बहुत लोगों के पास गाड़ी होगी नहीं, तो ये बात होगा कि स्ट्रक्चर वैसा नहीं है, सुविधाएं वैसी नहीं है, तो लोग अवसर को रियल में बदल पाएंगे नहीं बदल पाएंगे, इस वजह से उसको क्रिटिसाइज किया जाता है। और equality of opportunity कहीं ना कहीं अलग तरीके से देखा गया है Liberal Perspective में, और ये Liberal Perspective का सबसे शुरुआती जो equality का कंसर्न है उसके तौर पे देखा जा सकता है कि शुरुआती दौर में ज़्यादातर जो लिबरल थिंकर्स थे वो equality of opportunity सपोर्ट कर रहे थे कि सभी लोगों के पास अवसर की समानता होनी चाहिए, सबको बराबर मौके मिलने चाहिए। अब मार्क्सिस्ट कैसे देखेंगे इसको, ये बात है। मार्क्सिस्ट equality opportunity को इम्पॉसिबल बताते हैं। उसका कारण देते हैं कि जो भी व्यवस्था है, पूंजीवादी व्यवस्था है, उसमें अवसर की समानता एक मिथक के रूप में है कि मजदूर को अगर कितना भी आप समानता दे दें, क्लेम कर दें, वो कभी उसको एक्सरसाइज नहीं कर पाएगा, उसको बराबरी पे नहीं आ पाएगा वो। और क्योंकि स्ट्रक्चर वैसा है तो इस वजह से कहेंगे कि कैपिटलिज्म के अंदर ये समानता इम्पॉसिबल है। और क्योंकि जो भी अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं वो धन आधारित है, मतलब जो भी जिनके पास कैपिटल है, जो सुविधाएं हैं, उनके आधार पे उनको मिलता है। तो ये बात आपको याद रखनी है।
फिर ये कहेगा कि रियल जो equality है वो तब आएगी जब आप प्रॉपर्टी राइट को एबॉलिश कर देंगे और एक कम्युनिस्ट सिस्टम लाएंगे जहां सभी लोग अपनी ज़रूरतों के हिसाब से अपनी ज़रूरतें पूरा कर पाएंगे और सारी व्यवस्थाएं कर पाएंगे, तब वो इस तरह की बातें करेंगे। फिर कहेंगे कि जो कैपिटलिस्ट लॉज हैं, जो पूंजीपति लोगों ने बनाए हैं, वो फ्लॉज हैं और वो झूठा क्लेम कर रहे हैं कि सभी के पास बराबर अधिकार है, जबकि वास्तव में ऐसे बराबर अधिकार नहीं है। तो लिबरल इस चीज़ को सपोर्ट करेंगे कि equality of opportunity होती है। मार्क्सिस्ट इस चीज़ को क्रिटिक करेंगे कि नहीं, ये वास्तविकता नहीं है, इसके बियॉन्ड भी बहुत सारी चीज़ें हैं। फिर एक Post-Colonial Perspective अगर आप लेना चाहें इस चीज़ पे, Post-Colonial Perspective भी है। वो कहते हैं कि कॉलोनियल जो रूल था उसने इंस्टीट्यूशनल बैरियर क्रिएट किए हैं, कल्चरल discrimination किया है जो अभी भी अपॉर्चुनिटीज़ को लिमिट कर रहा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि पहले तो चलो ठीक है कॉलोनियल सिस्टम था तो ब्रिटिशर्स को ज़्यादा राइट थे, हमारे पास कम अधिकार थे, लेकिन उसके बाद भी हमने ऐसा नैरेटिव बनाया है जहां पे इंस्टीट्यूशनल और कल्चरल बैरियर हैं ताकि लोग अपने अधिकारों का इस्तेमाल ना कर पाएं, equality of opportunity बना पाएं। और दूसरी बात वो कहेंगे कि जो फॉर्मल Legal equality है, क्योंकि equality of opportunity को फॉर्मल Legal equality के तौर पे भी जानते हैं, वो इनसफिशियंट है और इसके लिए अफर्मेटिव एक्शंस की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे भारत के सेंस में अगर हम बोलें तो केवल अगर हम लोगों को बराबर ट्रीट करें सबको एक, तो क्या इनफ होगा? अगर एस सी, एस टी और ओबीसी के खिलाफ discrimination पहले हुआ है तो क्या अभी उनको अफर्मेटिव एक्शन नहीं मिलना चाहिए? इस तरह की बातें अगर आपको हैं तो वो Post-Colonial Perspective देगा। फिर यूरोसेंट्रिक नैरेटिव को भी वो लोग क्वेश्चन करते हैं क्योंकि पोस्ट कॉलोनियल है तो जो यूरोपियन नैरेटिव है उसको काउंटर करेंगे। फिर फेमिनिस्ट इस चीज़ को कैसे देखेंगे, तो वो कहेंगे कि जो Patriarchal social norm है और gender socialization है वो कहीं ना कहीं महिलाओं की जो भागीदारी है अवसर की समानता को कम करते हैं। कि भले ही आप लीगल तौर पे दे दें कि समान अधिकार हैं, लेकिन समान अधिकार होने के बाद भी महिलाएं अपने अधिकारों का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगी क्योंकि Patriarchal social norm है और बहुत सारी स्ट्रक्चरल दिक्कतें हैं। वो कहते हैं कि formal rights इनफ नहीं है, हमें और भी राइट्स चाहिए जो डिसमेंटल कर पाए इस पैट्रियार्कल स्ट्रक्चर को। वो बात करेंगे रिप्रोडक्टिव लेबर की, केयर वर्क की, कि हमेशा इस तरह के जो काम होते हैं इनको सिस्टम डी वैल्यू करता है, घर वाले काम को वैल्यू नहीं करता। इस वजह से भी equality of opportunity इनफ नहीं है। अब जितने पर्सपेक्टिव हैं ये हमेशा यूज करें आप, जैसे जब भी बताने की कोशिश करें कि एक कॉन्सेप्ट को आप एक्सप्लेन करते हैं, दो तरह से आप उसको ज़्यादा बेहतर एक्सप्लेन कर सकते हैं। पहले हम क्रिटिकल रेस देख लेते हैं पर्सपेक्टिव, ये भी एक वैसा ही पर्सपेक्टिव है। ये कहता है कि जो रेशियल हिरार्कीज हैं वो इंस्टीट्यूशंस में और इंटरपर्सनल इंटरेक्शंस में दिखती हैं और लोगों की अपॉर्चुनिटीज़ को कम करती हैं, और जो भी लॉज हैं वो न्यूट्रल नहीं हैं और रेस बेस्ड जो ऑर्डर है उसको ये सपोर्ट करते हैं। इस वजह से भी जो इक्वल opportunity है वो इनफ नहीं है और हमें रेडिकल ट्रांसफॉर्मेशन की ज़रूरत है।
तो ये इतने पर्सपेक्टिव जो थे वो थे कि equality of opportunity को अलग-अलग लेंस से आप कैसे देख पाएंगे। कभी भी इस तरह का कोई भी कॉन्सेप्ट आता है, दो चीज़ें आपको करनी है। पहले जितने लेंसेस हैं, जितने भी लेंस हैं, इसमें और भी लेंसेस होंगे, मतलब और भी पर्सपेक्टिव होंगे, वो देखने हैं आपको। जैसे यहाँ पे हमने लिबरल देखा, मार्क्सिस्ट देखा, पोस्ट कॉलोनियल देखा, फेमिनिस्ट देखा, क्रिटिकल रेस पर्सपेक्टिव देखा। और भी अगर आपको लग रहा है आप देख सकते हैं, जिसमें से नियो लिबरल भी देख सकते हैं आप, जो सपोर्ट करेंगे इसको। एक तो तरीका ये हो गया। दूसरा तरीका है कि इसके कंपैरिजन में कुछ और भी कॉन्सेप्ट होंगे जो एग्जिस्ट करते होंगे। जैसे हम लोग क्या है, इक्वलिटी ऑफ वेलफेयर या इक्वलिटी ऑफ रिसोर्सेस और इक्वलिटी ऑफ कैपेबिलिटीज। अब इन सारे जितने भी टॉपिक हैं, equality of outcome भी है, अब इनको सबको आपको कनेक्ट करना है और तब एक बेहतर जवाब आप देख पाएंगे। वेलफेयर का नोशन आएगा यूटिलिटेरियन फिलोसफी से, रिसोर्स आएगा रॉल्स से, ड्वार्किन से, कैपेबिलिटी आएगा अमर्त्य सेन और नुसबम से, और equality of outcome Marxist understanding है जिसको क्रिटिक करते हैं नॉजिक। तो ये सारी बातें जब आप ले आएंगे कंटेंट में तो कहीं ना कहीं आपका कंटेंट ज़्यादा बेहतर होगा और ज़्यादा बेहतर तरीके से आप समझ पाएंगे। तो ओवरऑल equality of opportunity एक मौका है जो बराबरी की बात करता है, फॉर्मल लीगल इक्वलिटी की बात करता है और एक पर्टिकुलर हिस्टोरिकल पीरियड में इस तरह की मांगें उठी हैं। अभी भी भारत में जब हम equality of opportunity की बातें करते हैं तो discrimination को जो प्रोहिबिशन है आर्टिकल 14-15 के आसपास, वो सारी बातें इसी तरह से रिलेटेड हैं और इसी तरह से वो हम लोग कनेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी बातें equality of opportunity की। लगातार ऐसे ही वीडियोज आपको मिलते रहेंगे, देखते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। मेरा नाम है Sandeep Singh और इस सीरीज में हम आगे equality of welfare, equality of resources, equality of capability, complex equality, इस तरह के बहुत सारे वीडियोस लाने वाले हैं। सभी वीडियोस को देखिए आप, जो भी आपको लगता है कि और भी बेटर हो सकता है और भी टॉपिक्स आपको चाहिए, आपको एक पूरी लिस्ट दे सकते हैं। अगर आपको 10, 15, 20 टॉपिक चाहिए, आप टाइप कीजिए वो सारी की सारी लिस्ट और आपको वीडियोस मिलेंगे। जो भी टॉपिक आपको टफ लगता है उस पर सवाल पूछिए, जवाब भी आपको मिलेंगे। तो लगातार बने रहिए, देखते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। जय हिंद।